नमस्कार दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे HP Forest Guard 2016 का फुल Questions Paper. तो ये मैं जितने भी आंसर बताऊंगा वो आंसर की के अकॉर्डिंग बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है वे है। तो इस करेक्ट आंसर का, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए मेरा मम्स। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों को नाम देने वाला विज्ञान क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आपका वर्गीकी। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शैवाल में आयोडीन प्राप्त होती है? तो ये होती है आपकी लेमिने, लेमिनेरिया। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते कहलाते हैं। तो ये कहलाते हैं आपके अनार्वतबीजी। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलू किस कुल से संबंधित है? तो यह है आपका सोलेनेसी से। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? तो यह है आपका मूंगफली से। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का ऊर्जा गृह किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपका माइटोकॉन्ड्रिया। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। Power house of cell mitochondria को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं? तो ये होते हैं शाकाहारी। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु प्रदूषकों का विश्वसनीय संकेतक है? तो ये है आपका लाइकेंस तथा मास। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरताज और हिम 123 किसकी प्रमुख किस्में हैं? तो ये है आपकी मक्की की। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन मूल रूप से किसके विरुद्ध था? तो ये था आपका वन कटाई के। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और ये कब हुआ था? उन्नीस सौ तिहत्तर में चिपको आंदोलन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रेकोमा बीमारी का संबंध किससे है? तो यह है आपका आंखों से है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, एक जूल में कितनी कैलोरी होती है? तो ये होती है जीरो दशमलव चौबीस। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्मोग्राफ डैश का पता लगाने के लिए उपयोगी है? तो यह है आपका भूकंप। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिना शल्य चिकित्सा के पथरी का इलाज किया जाता है? तो ये किया जाता है <clears throat> लेसर द्वारा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो सक्रिय पदार्थ उत्सर्जित करता है? तो ये करता है आपका उपयुक्त सभी अल्फा किरणें, बीटा किरणें और गामा किरणें, तीनों। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, मुक्त रूप से लटकी चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण बनाता है? तो ये बनाता है आपका 18 डिग्री का। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत उत्पन्न उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है यूरेनियम का। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आव आवर्धक लेंस वास्तव में क्या होता है? तो ये होता है आपका उत्तल लेंस। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनारसी और नरेंद्र चेकिया ये किसकी प्रमुख किस्में हैं? तो ये है आपकी आंवला की। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी में डूबी हुई लकड़ी मुड़ी हुई दिखाई देती है, निम्नांकित कारण से ऐसा प्रतिभासित होता है। तो ये किसके कारण होता है? ये होता है आपका प्रकाश का अपवर्तन। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरों में लगे पंखे बल्ब आदि लगे होते हैं, तो ये लगे होते हैं आपके समांतर क्रम से। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तारे के रंग से पता चलता है उसके, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है उसके टेम्परेचर का पता लगता है, ताप का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मनुष्य एक मीटर से कम दूरी की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकता, वे किस दृष्टि दोष से पीड़ित है? तो यह है आपका दूरदृष्टि से। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, इंद्रधनुष किस कारण से बनता है? तो ये बनता है आपका ऑप्शन डी अपवर्तन और परावर्तन के कारण बनता है रेनबो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेसिबल का प्रयोग निम्नलिखित निम्नलिखित में से किसके मापन के लिए होता है? तो ये होता है आपका ध्वनि की तीव्रता के लिए, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, एक गेंद को क्षैतिज से कितने कोण पर फेंके कि ये अधिकतम क्षैतिज दूरी तय कर सकें? तो ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी पैंतालीस डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु में किसकी अधिकता होने पर पेड़ों की पत्तियाँ काली होकर गिर जाती हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी सीओ। अगला प्रश्न है, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था है, तो यह है आपकी ऑप्शन डी प्लाज्मा। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक संख्या में समस्थानिक किसके पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं आपके पोलोनियम के। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो कार्बन काल निर्धारण किसकी आयु का आकलन करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो ये किया जाता है आपका ऑप्शन सी जीवाश्म। ऑप्शन ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, पशु पक्षी शरीर के किस अंग से सांस लेते हैं? तो ये लेते हैं आपके फेफड़ों से। अगला प्रश्न है, दूध का पीएच मान होता है, तो दूध का पीएच मान होता है आपका छः दशमलव छः। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वृक्ष भवन निर्माण के लिए उपयोग में नहीं लाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी भांग। अगला प्रश्न है, द्रव्यमान का मात्रक है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है किलोग्राम। अगला प्रश्न है, हिमाचल जीके का है ये, रुक्मणी कुंड हिमाचल में हिमाचल में कहाँ स्थित है? तो यह है आपका बिलासपुर में है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु क्या है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ये है ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं का सिर ढकने वाला वस्त्र है धाटू। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूरी सिंह संग्रहालय हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है? तो ये है आपका डिस्ट्रिक्ट चंबा में है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है आपका, Indian Institute Institute of Advance Studies पहले कहलाता था, ये कहलाता था बाईस बाईस रीगल लॉज। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है और ये डिस्ट्रिक्ट शिमला में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबा कांसीराम को पहाड़ा दा बुलबुल किसने कहा था? तो ये कहा था आपका ऑप्शन ए सरोजनी नायडू ने। अगला प्रश्न है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 22 मार्च को, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमृता से शेरगिल किस रूप से प्रसिद्ध हुई? तो ये हुई थी आपकी चित्रकार से, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका सिक्किम में है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक भारत का जनक किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपका राजा राममोहन राय को, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए लोकसभा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के अतिरिक्त किस ग्रह पर मानव उपस्थिति की संभावना है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए मंगल। अगला प्रश्न है, बादामी क्रांति का संबंध निम्न में से किससे है? तो ये है आपका ऑप्शन सी मसालों से। अगला प्रश्न है, रणजी कप का संबंध किस खेल से है? तो यह आपका क्रिकेट से है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना राजपथ किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपका इंटरनेट को। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध मीनाक्षी और नटराज मंदिर हिमाचल भारत के किस राज्य में स्थित हैं? तो यह है आपके तमिलनाडु में है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्ष ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? तो ये आती है आपकी तालव्य। अगला प्रश्न है, निम्न में से सही वर्तनी वाले शब्द को चुनें। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी व्यवहारिक। अगला प्रश्न है, नायक में प्रयुक्त संधि का नाम है। तो इसमें कौन सी संधि है? इसमें है आपकी अयादि संधि, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें कहा जाता है ऑप्शन सी देशज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ला, लाखा डाकू को डैश कराने में जनता ने सहयोग दिया। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी <clears throat> गिरफ्तार। लाखू डाकू को गिरफ्तार कराने में जनता ने सहयोग दिया, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नल बूंद बूंद टपक रहा है वाक्य में रेखांकित है। तो बूंद बूंद क्या है इसमें? ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, क्रिया विशेषण है। अगला प्रश्न है, संन्यासी का विलोम शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है गृहस्थ, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, तीन लोक से मथुरा न्यारी का अर्थ है। तो ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा बड़ाई करना, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज बहुत पानी गिरा निम्न में से कौन सा वाक्य है? तो यह है आपका ऑप्शन ए साधारण वाक्य है।
अगला प्रश्न है, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है में कौन सा अलंकार है? तो इसमें है आपका यमक अलंकार है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचानन में डैश समास है, तो इसमें कौन सा समास है? पंचानन में है आपका बहुव्रीहि समास। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूही की कली कविता के कवि हैं, तो इसके कवि हैं आपके निराला हैं। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रीजनिंग से रिलेटेड है। मंजू का भाई राहुल मंजू से 525 दिन बड़ा है, जबकि मंजू की बहन रवीना उससे पचहत्तर सप्ताह बड़ी है। यदि रवीना का जन्म सोमवार को हुआ है तो मंजू का जन्म किस दिन को हुआ? तो इस क्वेश्चन का मैं आपको आंसर बता देता हूँ, ऑप्शन ए सोमवार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी घड़ी में दस बजकर दस मिनट हो रहे हैं तो इस स्थिति में घंटा और सुई मिनट की सुई के बीच का कोण का माप होगा, तो ये होगा आपका ऑप्शन डी 115 डिग्री का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए से जेड की श्रृंखला में के दाएँ से तीसरे अक्षर के बाएँ से पांचवा अक्षर कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है एल। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन का मैं सीधे आंसर बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 66 का आंसर होगा ऑप्शन सी 1331। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यायाधीश का जो संबंध न्याय से है उसी प्रकार सांसद किससे संबंधित है? तो यह है आपके निर्वाचन से। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कैट को 24 और सैड को 24 लिखा जाए तो शी को क्या लिखा जाएगा? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी 32। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विद्युत रेलगाड़ी पूर्व दिशा में जा रही है तो उसका धुआँ किस दिशा में जाएगा? तो ये जाएगा आपका ऑप्शन डी किसी भी दिशा में नहीं। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने समय में एक बंदर 60 फीट लंबे पेड़ के शीर्ष को छू लेगा यदि वे एक सेकंड में तीन फीट उछलता है और तुरंत दो फीट गिर जाता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी अठावन सेकंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ए व बी भाई हैं, सी व डी बहनें हैं, ए का पुत्र डी का भाई है और बी का सी से क्या संबंध है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी चाचा। ये मैं आपको डायरेक्ट आंसर ही बता बता रहा हूँ रीजनिंग के क्वेश्चन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छः पुरुष तथा पाँच स्त्रियों में से पाँच की कमेटी इस प्रकार बनानी है जिसमें एक स्त्री सम्मिलित हो, कितने प्रकार से ये बनाई जा सकती है? तो ये बनाई जा सकती है आपकी पचहत्तर प्रकार से। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंग्लिश का है, pick out the most effective word from the given words to fill in the blank to make the sentence meaningful. The पहला क्वेश्चन है, the tourist dash in Bihar is very low. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा अराइवल। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the law and order dash is to be given the top priority for the industrial growth. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका option A situation.
नेक्स्ट क्वेश्चन है 75, we enjoyed a dash stay in Kathmandu. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका we enjoyed a smooth stay in Kathmandu. Option C इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the passenger decided to stop, stop the bus and drink water dash they were dash feeling thirsty. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका option C with. Next question है he was dash from the society. तो 77 का क्वेश्चन है, राइट आंसर है ड्राइवन आउट। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, he was driven out from the society. Next question है choose the word opposite in meaning to the given word. तो ये <clears throat> इसमें ऑपोजिट वर्ड होगा एडवांस का, 78 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 79, क्वेश्चन नंबर 79 का इस, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option D befog. Next question है टेक ऑफ का ऑपोजिट वर्ड होगा, ये होगा आपका option D lands. Next question है क्वेश्चन नंबर 81 है fill in the blanks with one of the preposition given below each question. तो पहला क्वेश्चन है my father gets up every day dash five o'clock. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका option B at five o'clock. My father gets up every day at five o'clock. Next question है 82, his path was beset dash difficulties. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा आपका option A with. His path was beset with difficulties. Next question है I have resigned myself dash my fate. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा आपका 2, I have resigned myself to my my fate. Option D इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, सॉरी माई लेट है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है द ट्रेन इज डैश टाइम। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा आपका option C behind, the train is behind time, यानी कि जो ट्रेन है वो समय से पीछे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है he was struck dash lightning. Next, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा by lightning, he was struck by lightning. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया HP Forest Guard 2016 का full question paper. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो इस आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपको आने वाले एग्ज़ाम फॉरेस्ट एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकें। तो थैंक यू।